नमस्कार मैं अभी ने आप सब का अभी ने मैं इस पर स्वागत करता हूं जैसे कि आपकी बराबर से एक सिकाइद थी कि आपने जो में नहीं पढ़ा है एक टुछेट क्वांट बैच में जबकि मैंने पढ़ाया था बट मैं उस टाइम बहुत क्लासेज लेता था मुझे या क्या किया है जो हमारा लास्ट ऑफ लाइन बैच था उसकी वीडियो जो हम आपको दे रहे हैं जो मैंट्री की लगवर्ट वह भी ऐसी 35-40 गंटे की वीडियो है और कोशिश कर रहे हैं कि उसको कट-कट करा के दें जिससे कि सिर्फ आपको कंटेंट मिले और वह हमारी कोशि देंगी कोशिश है कि एक एक डिडड़ घंटे की वीडियो आपको दे दी जा एक एक बार में ताकि आपका जोमेट्री भी फिन यह सो बाकी मैं एक टूजर क्वांट 2.0 जब लेकर आऊंगा आज से 10-15-20 दिन एक महीने बाद से तो मैं वह सब भी पढ़ाऊँगा तो सब मिलेंगे उस वक्त बाकी मैं अभी जो कर रहा हूं अगर आप अभी लाइप प्रक्टिस करना चाहते हैं आपने जोमेट्री पढ़ लिए तो मैं अकैडमी पे सुबह 9-11 फिरी स्पिसल क्लासिस भी ले रहा हूं और जिन बच्छों को डाउट आता है तो वह आसके हमेट्री की विडियो एंजय करे electronics करिया मैं तो भी इस वक्त बाहर हूं जब आप यह वीडियो देख रहे हैं तो तो मैं मिलूंगा आप से जल्दी मिलूंगा और लाइप भी करेंगे एक और इस まं आपसे बात तो पढ़ते रहे हैं मेहनत करते रहे हैं जहां से जो भी मिले उसको accept करके समझ के आगे बढ़िए तब ही selection समभग है जब सब कुछ पढ़के जाएंगे कुछ भी छोड़ेंगे नहीं तो जो बच्चे प्री की तैयारी कर चुके हैं जिनको प्रक्टिस करनी है तो वो सुपह नौ बज़ जरूर मिले तब तक मैं विदा लेता हूँ आप अपना ख्याल रखें खुश रहें और यह इंजोई करें वीडियो को चलिए वीडियो शुरू होने वाली है देखे ठीक ह मुझे भी प्रॉब्लम है क्या ठीक है क्या आलें जी बड़िया और ठीक है गंजे वाले भाई साथ आप कैसे हो बड़िया चलो भी आपने भाई साथ भी इतना मोटा रिजिस्टर लिया रामा एंड की तरह मतलब पूरा गड़ी दिसी में खतम करेंगे नहीं सही है बच्चे भी कल को बढ़ लेंगे ना रिवीजिन वगरा कर लेंगे अच्छा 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 बंजी क्या हाल है बच्चे सब ठीक है यह बच्चे हमारा बड़ा प्यारा है बंजी तुम नहीं आयो भई है अच्छ पहली किलास है काफी पहले से आ रहे हो साड़े 11 से एक के बच्च में नंबर सिस्टम LCM SIF एवरेज रेशियो प्रपोर्शन एलिगेशन करवा दीजे मेरे छूट गए थे इनके इसाब से चलना चीफ पूरा बच्च इनके छूट गए दे तो अब करवा दो ठीक है पहले एलिगेशन पढ़ाऊंगा फिर रेशियो प्रपो 오ano नहीं पहले एवरेज पढ़ाऊंगा फिर एलिकेशन फिर रेशियो प्रपो नहीं पहले एवरेज पढ़ाओंगा फिर एलिगेशन फिर एश्य प्रपूर्शन तीन दो तुमारे साफ से हो गए उसका लेज लिए से फिर नमबर सिस्टम ठीक है चल देंगे तुमारे साफ से एवरेज सुरू करूंगा लेकिन टीजडे से मंडे भी टाइमेंड वर्की च साड़े 11 से एक साड़े चार से तो मैं मेंस के भी कुछ दिन पढ़ाओंगा एक्शली मतलब मेंस मैं आफ लाइन पढ़ाना नहीं चाहता था लेकिन ओनलाइन की फीड यहीं से दूँगा तो यहां पर कुछ बच्चे भी ठालूँगा बात करने के लिए मन भी लग रहेग यह मेरा प्लान है उसके बाद फिर साड़े चार से साड़े चार मैं सोया करूँगा आगे अनला टाइम में कोई बैच नहीं पढ़ाओंगा इतीनी बैच पढ़ाओंगा मिस्तरा जी कैसे आप ठीक है चलो भाई आगे बढ़ते है और कितनी मेनद हमने अपनी अनसिप करते है बाहर गर्मी कैसी है कम है काफी बहुत जादा है लेकिन बेस्मेंट में तो पता ही नहीं चलता ना गर्मी का बड़ा कूल रहता है मैंने अंदर देखा बिना इसी के सारे सिस्टम ठंड़े बढ़े है तो कंप्पिडर ही गरम हो जा पूरा खुला खुला सा हो जाएगा कहीं भी बच्चा बैठे अपना सांस लेने में भी दिक्कत नहीं हो सर मेरे टॉपिक्स नहीं हुए इसका तो पूरा अर्थिमेटिक ही नहीं अलगता है सुभवाले बैच में इनके लबा जो टॉपिक्स बच्चे हैं वो कराई है कितने डिमांड नहीं हो गया है बच्चे नहीं यहां पर मैंसर नानी के घर गया था तो मेरे दो टॉपिक छूट गये थे सर में वो रेस लगा रहा था मेरे देखने वाले आये थे तो मेरी रेस शूट गए तो आप देख लीजिए उसमें क्या कर सकते हैं मैंने अपने ससुर को कहा भी कि तुम इस टाइन पर मता हो वो बहुत जल्दी है वो माने नहीं कि अरजी फरजी के बातें करेंगे आपके साथी होगी भी सर्व सिर्फ 24 साल के हैं मैं आपको बता दूँ 24 25 में रिष्टे ठीक आतें कर लेनी चीए बाद में क्या होता ना फिर थोड़ा समझ जवाब बस हाँ एक बार आप ट्राई कर लो ठीक है फिर देखना चलिए सवाल करते हैं सुरू एक बहुत आसान सा सवाल है कुछ आसान आसान से सवाल हैं से आज की क्लास की सुरूरात कर रहे हैं A, B, C और D ये एंगल अलफा बताना है आपको और दिया हुआ है A, B, बराबर B, C, बराबर A, C, बराबर C, D सब कुछ बराबर दिया हुआ है आप से बुछता है कि अलफा बता हूँ बैस आप लाइट नहीं जलानी है फोटो कीशते वक्त इस पर टेप लगा लीजिए काली और अगर टेप नहीं मिल रही है तो हमारे एक हम उमर पढ़ते हैं उनकी थोड़ी सी खाल दे देंगे आपको पतरगा कितना आगिया तीस आसन सवाल है बहुत ठीक है देखो भी अबी बराबर है बी-सी के ए बी और बी-सी बराबर है बी-सी बराबर है बी-सी बराबर है ए-सी के यानि यह ट्रेंगल कैसा हो गया? एक तीनों कॉंड बराबर हो गया तो 60-60 के हो गया? वैसे लिखने की जोरो तहनी तीनों को फिर भी हमने लिख दिया. अब आपको बताए कि AC और CD बराबर है. ये दोनों बुजाएं बराबर है तो ये एंगल अलफा है तो ये भी हो गया? बाकी जी नहीं हुआ. बहुत ही गलत है. बहुत ही जादा टुच्चे सवाल मैं पूछ रहा हूँ अभी आपसे. सिमला वाले वाई साफ ठेक हैं आप? बहुत बढ़िया. ABC एक ट्रैंगल है. ABD और ये एंगल C. कॉंड CAB बराबर? कॉंड CAB बराबर? हाफ अफ अगल ACD. एंगल BAD बराबर? 85 डिगरी. एंगल ADC बराबर? 40 डिगरी. एंगल AC भी कितना होगा? में बराबर? हाफ ग्राबर? हाफ.. सुष्ड़्यू ओरओर्भ्यू झाल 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 कितना है? 70 ये तोड़ा मुश्किल पढ़ गया क्या करना? बता दो अगर मुश्किल हो रहा है तो एंगल BAD कितना है? ADC कितना है? 40 और ये? 85 तो ये कितना हो गया? 55 तीनों कोणों का जोड़ एक सॉस्सी होता है अब इसने पूछा कि हमसे ACB पूछा है? इसने ये भी दिया है कि CAB Half of ACD है ACD अच्छे ये एंगल यानि कि इसने हमें दिया हुआ है CAB ये वाला इसने दिया हुआ है कि अगर ये 2α है तो ये अलफा है ये बोल रहा है न? इसका मतलब तो अलफा और ये 2 अलफा तो ये भी अलफा है क्योंकि इसका एक्स्टिरियर है तब ही ऐसा हो सकता है तो अलफा बच्पन आ गया इसने पूछा क्या है? ACB ये पूछा है इसने तो ये क्या होगा? 180 माइनस 2 अलफा यानि कि 110 तो 70 आ गया मुश्किल नहीं था मज़ा ऐसी गुमा फेरा रहा था ये सवाल जितने भी छोटे जोटे है हाल फिलाल के पिपरों में आई हुए सवाल है छोटे जोटे कैसे पिपर में आ रहे हैं सवाल ये मुश्किल था गया? ये बॉय है ये तुम कैसी कैप लगा गया एकदम फिलेट इस पे क्या चाय का कपरक के पीटते हो अच्छी लग रही है क्या नाम में पहली वर आयो आज? फर्स्ट क्लास है ओहो क्या करते हो पढ़ाई में? ग्रेशन हुआ है बड़े सांत सांत से हो इतनी सांती से कैसे हो गया? कहां से आयो? लखनों से? ओहो नवाबों के सहर से हो कोई नहीं तो ये तुम्हें ऐसे पता है कि तुर्भूच के तीनों कोणों का जोड़ एक स्वस्टियन्स होता है कितने लोग नहीं है जिनकी पहली क्लास है आज? एक दो तुम्हें आता भी यह नीला चस्मा? आता सब? आपको भाई सब? पहले कभी तयारी की हो? सेल्फ सेल्फ तो स्टार्ट होता बाइक में तयारी में सेल्फ जाथा कुछ नहीं होता ग्रिजेशन में क्या किये? बियसी यार बियसी में तो गड़े तोती अच्छी घासी तो यह नहीं पता तिर्फुष के तीनों कोणों का जोड़े एक सबस्ती होता यह सबला आगे समझ? चलो तो तो अच्छी बात है गंधी जी आप बताईए मंतिरी मंडल में तो जगे मिली नहीं हमारी गलास में भरबूर जगे ले रही है इनका नाम है मेनका गांदी देखे दुबारा से समझाते हैं संतु भाई ओए कच्रा देखो इदर यह अपना बच्छा है खास सगाई स्टूडेंट है देखो चालिस और पे चासी है कितना होगा पच्छपन इसने बोला कि यह टू अलफा है तो यह अलफा है सवाल में दिया तो हमने बोला कि यह अलफा और यह अलफा होगा तब यह टू अलफा होगा तब यह टू अलफा होगा तब यह टू अलफा ही पच्छपन है पच्छपनी अल्फा है तो टू अल्फ है 110 हो गया बचा कितना 70 मुश्किल नहीं था मुश्किल कुछ ही नहीं सिंसार में एक ही चीज मुश्किल है आपको नहीं बता गया अरे यान ए बी सी 94 डिगरी दे रखा है यह 45 डिगरी दे रखा है यह 15 डिगरी दे रखा है और यह F है तो आपको बताने हैं कि कॉड़ ACD क्या होगा ACD कॉड़ ACD और कुछ नहीं दिया हुगा कॉड़ झाल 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 तो आपोज़े इंटिरियर एंगल इजिकल टू एक्सेडियर एंगल मुश्किल लग रहा है क्या दखो अगर ये सब भी मुश्किल लग रहा है तो आपका कुछ नहीं हो सकता मैं बता दूँगा ये कौण 45 है ये कौण 135 है ये 120 है ये 70 है बस ये पूछाए एक इतना हो ये पलास मन्नी करों शोड़ी यार कितना आगया पचास आज आप सोच रहे हैं कि हमसे हर सवाल हो जा रहे हैं ये मैं चाहरा हूं तब तक ऐसा है समझ रहे हैं क्योंकि बच्चे बहुत जल्दी घबड़ा जाते हैं वीडिये इतनी पहले पेपर है हम डर गए हमसे कुछ नहीं हो बैसा आपका है पचास बढ़िया खेल रहो आप थोड़े दिर और खेलो ऐसे ही देखो परिशान नहीं हो ना हमारी ऐसे मजाक करने की आद़त है आपको जिसने बेजा होगा बताया होगा हमारा कहीं कि जिन्दगी को ऐसे जी हो कि वक्त का पता ना चले नहीं तो बेकार है जीवन ये कोई पढ़ाई लेखा ही कामने आने वाली उपर मोक्ष में आप जाएंगे तो दो चार साल की कहानी है लेकिन जिन्दगी को ऐसे जीना है कि वक्त का आवास ना हो जब कभी आप पीछे मुड़के देखें तो पता रही कि मैंने हर पल कुछ जिया है और सब कुछ मिलता है ऐसा नहीं कि बहुत सीरियस रहने से ही लोग तरक्की करते हैं जीवन में या उनी को सबलता मिलते हैं मैंने कभी जीवन को सीरियस लिया ही नहीं लोग ये सोचते रहे तो सीरियस लेता ही नहीं है निकल गए समझ रहो ये 120ye angle ये कितना होगा? इसके जरुट पड़ेगी? नहीं बस तो इसके जरुट ही नहीं ये 120를 है तो ये कितना होगया? ये 35 हमने गटाया तो 85 65 अब ये भी 85 होगया ये कितना होगया? 130 तो ये कितना कि 5 मुश्किल है इए नहीं कोई बच्चा सतर वाले में तीनों एंगल फाइंड करने की सोच रहा है कि इसके जब तक दौनों नहीं निकलाएंगे आगे बढ़ूंगा ही नहीं बता ही क्या जरुवत है एक सवाल और ऐसा छोटा सा लिख लीज़े फिर बढ़ेंगे आगे क्योंकि कहीं ऐसा ना हो बड़े बड़े सवालों की चक्र में छोटे सवाल आप करी ना पाएं A, B, C D, E, F इसने बोलाई कि A, B जो है वो पैलल है C, D के कॉंड, A, B, C 65 है कॉंड, C, D, E 15 है A, B, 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 E, E है कॉंड, A, E, F पूछ रहे क्या होगा C, D, E, लिखाए लाष्ट में, E कॉंड, A, B, C, D झाल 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 कितना आ गया? 35 ठीक है भी? ए बी सी एंगल कितना है? 65 और C, D, E C, D, E ये 15 है अब इसने पूछा क्या है हमसे A, B बराबर A, E A, B और A, E बराबर है पूछा है A, E, F बता हूँ ये वाला एंगल पूछा है भी ये तो निकाला आपने कौन कौन सी लाइन है परलेल है? अगर ये 65 है तो ये कितना होगा? ये भी 65 होगा? अल्टरनेट अंगल यहाद है? अगर ये 65 और ये 55 है तो ये कितना होगा? एक सौ? अरे छोड़ ज़्यादा दिमाग क्यों लाइन है? ये 65 है ये भी 65 है नो? तो मैं ये गहारा था कि अगर ये मुझे पताए कि ये 65 है और ये 55 है तो ये 65 और पंदर असी नहीं होगा तो अब ये 85 तो बचा हुआ 100 होना चाहिए ये 65 है तो ये कितना बच गया? 35 तो मुझे लग लग ली थी इसमें भाई साब आप बताईए इतना भारी पेट लेके गुमते कैसे हैं? तकलिफ नहीं होता? एक बार दोबार आपका ध्यान इदर नहीं था? ओहो थोड़ा लेट है आप एक दो मिनट कहीं नहीं अरे कोई नहीं आप टेंशन मतलो हम चार बर बता देंगे कौनसे हमें जल दे है कौनसे हमारी ट्रेन चूट रही है खुद की गाड़ी है जहां लेके दोड़ते रहेंगे एक बात याद आगई चलो देखो इदर दुबारा से यह 65 तो यह भी 65 होगा क्योंकि जब दो लाइन ऐसे पैरलल हो तो यह अगर 65 है तो यह भी 65 होगा हूँ यह 15 है तो यह इसका एक्स्टिरियर एंगल है लाइने से जारी तो यह 80 होगा 15 प्लस 65 है और यह दोनों बुझाएं वराबर हैं तो यह 65 है यह भी 65 होगा अब पूरे पे एक 180 होगा तो यह 80 है तो बचा 100 यह 65 तो यह 35 बचा है हाँ अरे 100 तरीक है मैं तो ऐसे बता रहा हूँ आपकी मर्जी आप जैसे करो आपको क्या कौन सा फरक पड़ रहा है क्या से भी करो क्या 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 है क्या क्या है आगे बढ़ते हैं चले आज कुछ नई और बात सीखते हैं कल हमने ट्रेंगल का एक एरिया निकालना सीखा था कैसे हमने कहा था अगर ट्रेंगल की दो भुजाएं दे रखें उनके बीच का अकॉंड तो एरिया होता है हाफ एक्स बाइ इतनी सी बात हमने जाने थी ठीक है उसे आगे की दो बातां जानने से पहले दो छोटे-छोटे से नोट बना के लिख लिजिए उन पर मैं दो सवाल आपसे पूछ लेता हूँ इस बार भी उससे पेपर में सवाल आया है नोट वन ठीक है कि एक ट्रेंगल है एबीसी एबीसी एक ट्रेंगल है उपर टोड़ा खोल दिया हावा बास आउती रहे वैसी बहुत गर्मी है एबीसी ठीक है तो इसका एंगल बाई सेक्टर है ये एई और एडी परपेंडरिकुलर है लिख लिजिए एडी ट्रेंगल एबीसी एई इज एंगल बाई सेक्टर एंड एडी परपेंडरिकुलर है बीसी पे एडी इज परपेंडरिकुलर टो बीसी रंडवीर सिंग आपको आर ये बस समच बहुत अच्छे पेटे रंडवीर यहां इतने बड़ी-बड़ी सेलिवीटियां पढ़ रहे हैं रंडवीर संतू मैंने तो बड़ा नम संतू क्यों रखा था मैं खुद सोचता हूँ कई बार मेरे को समझ नहीं आता ने ने ऐसी संतू मेरे दिल में आए कि यह लड़का मुझे संतू जासा लगता है एक रड़का तो भागया उसका नाम रखा था मने गजली भाई गजली बीच में आये थे पीछे वैट था आप बता कि नाम न लें बहुत तगड़ा मेरे लाइफ का सबसे बेस्ट नाम था गजली बहुत तगड़ा नाम था इसमें आपको लिखना है एंगल EAD बरावर हाफ ओफ एंगल B माइनस एंगल से अंतर लिखाए को कि B बड़ा भी हो सकता चोटा भी यह कैसे आएगा यह मैं बताता हूँ आपको कि अगल कितना है होगा अगर हमने अंगल B sector लिया है तो इदर देख लो भाई सब कोई नहीं यह अंगल A by 2 होगा आदा होगा अंगल B sector है तो यह अंगल C है तो यह कितना होगा C पिलस A by 2 अब आपको बताएगी यह 90 है तो इसका इसका सम भी 90 होगा अगर यह निकालना है मुझे तो मैं 90 में से घटा दूँगा C को भी और A by 2 को भी L से हम ले लिया दो 180 माइनस 2C माइनस A लेख सकते हैं अच्छा 180 को क्या लेख सकते हैं A पिलस B C माइनस 2C माइनस A by 2 तो A से A कट गया C और माइनस C कितना होगा माइनस A तो B माइनस C by 2 तरह है यही चीज हमने उपर लिखें आपको याद रखने है इस बार के पिड़ी में भी इससे सवाल आया है आप मैंसे अगर किसी ने पिड़ी दिया है और उसके सेट में आया हो तो दिया है पिड़ी की नहीं आपके में नहीं आया था ऐसा सवाल आठ नो तरीक में आया है तो यह बात याद रहेगी कंठस्ट रहेगी बंजिभा आपको आ रहा है सब समझ यार आपका नाम हमें वैसी बहुत बढ़िया लगा रखने की जरुति नहीं पड़ी कि कि अच्छ रहा है नहीं पर सकतर की जरुति नहीं पड़ी बंजिभा रहा है सब से बंजिभा रहा है चलिए एक सवाल देख लिजी इस पर औरे Suzuki झाल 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 आप जैसे EAD पूछ रहा है तो मैं डारेक्टी निकाल सकता हूँ कि यह हाफ 110-60 कितना आ गया 25 उत्तर आ गया ठीक है अगर आप इसको यह फॉर्मूला आपको याद नहीं रहता है और आप पेपर में सवाल करते हैं तो कैसे करेंगे देखें यह एंगल कितना दिया है 110 एंगल बे और यह C कई बेचे सोच रहेंगे कि यह एंगल कितना बचा है उपर वाला A 10 बचा है और उत्तर आ रहा है 25 कैसे आ रहा है क्योंकि इसका परपेंडिकुलर बहार आएगा यह क्या है ऑप्टिव जेंगल ट्रेंगल है जब परपेंडिकुलर डालूँगा तो बहार आएगा और यह अंदर आएगा यह तो यह एंगल बाई सेक्टर है पांच-पांच हो जाएंगे टोटल 10 है और अगर यह 90 है और यह 110 तो यह 20 होगा क्योंकि 20 और 90 110 तो हमसे यह ए पूछा है यह एंगल पूछा है EAD तो आप क्या बोल देंगे 20 प्लस 5 पराबर 25 तो कभी भी ऐसा सवाल अगर आपके जीवन में उतरता है तो कर लेंगे इस बार की प्री में भी आया है यह छूटी छूटी चीज़े हैं जो हमेशा all time याद रहनी चाहिए कि कभी भी सवाल सब्सक्राइए तो कर पाएं बोलो भईया मिसरा जी आप समझ रहे हैं बहुत बढ़िया संदो आपको आगई बाद समझ अब आपना एपल का फॉन ले लो इस फॉन से फॉटो ठीक निया आती बजट है पूराना ले लो नहीं तो अरे कुछ नी इस कुटी बेच दो इस अच्छी से बात करेंगे तो आप इस फे पीछ टेग लगवा लो एपल का उसमें ज्यादा खर्चा भी निया आएगा एपल का आप कोई भी सामान लो तो उसके अंदर दो टेग निकलते हैं एपल के आप सस्ता वैग खरीद के उसे लगा लो बंदे को लगता ही कि औरिजिनल है ऐसे टेग लगाने से होता तो बंदे महंदरा पे ब्यम डबलू का लगा के गूमते है लेकिन पहले हम लोगों को एसे ही लगता था टेग मिल जाए मज़ा आजए बोल दो क्या ही जा रहा एपल का बैग है कई बंदे बड़े चालो तो उसमा कमी ने का बहुत इसकी चैन पर लिखनी रहा एपल है चैन खायागा तू कई बार तो आप शर्ट बताओ यार कि इस ब्रांड की शर्ट है अरे यार इसके बटन पर तो नहीं लिख रहा तू लिख दे ऐसे मिलते होंगे आपको भी नहीं ऐसे बंदे चिंदी चो टाइप की सामने वाला तारीफ कर रहा है करने तो तुम क्यों डिश्टाप कर रहा बीच में तुम भी कर रहा है इसका नोट टू लिखना है दुबारा से ए बी से ये इसका एंगल बाई सेक्टर है इंटिरियर एंगल का और ये इसका बाई सेक्टर है एक्स्टिरियर एंगल का और ये दौनों बाई सेक्टर मिल रहे हैं दौनों बाई सेक्टर मिल रहे हैं ठीक है तो ये जो एंगल होगा ये एंगल होता है ए बाई टू ठीक है कैसे आता है वो मैं बताता हूँ पहले समझ लो, बाद में copy कर ले न, ठीक है जैसे कि ये angle bisector है तो इस angle को मैं कह सकता हूँ कि b by 2 होगा ठीक है, अब ये पूरा angle कितना होता है पूरा angle a plus b क्योंकि exterior है तो आधा कितना होगा a plus b by 2 आधा कि a by 2 और b by 2 अब आप अगर इस triangle में देखें इसमें तो इसका इसका सम ये होगा तो ये b by 2 है और ये a by 2 plus b by 2 है ये कितना होगा a by 2 ऐसे लिख लो फिर मैं सवाल बताता हूँ इस पर कैसे आया बरुसा है कि आप कर लेंगे कर लेंगे अब बोटल का तुम लोगा भी आट बेस ने पहले करी समय हो जाता है है कि दो गूडमे दो दो गूडमे दो तुमको तो इन सब बातों की बहुत knowledge है इस पर देखे सवाल 2017 परी में आया था 18 परी में इससे पहले वाले पर आया था बस कुछ भी ना चितर बनाया था ना कुछ बात लिखी थी बस डाइगराम बना दिया था ऐसे करके कि यह एंगल एकस है तो यह भी एकस यह एंगल वाई है तो यह भी वाई बस और कुछ नहीं और यह 48 था और आपसे एंगल एप उच रहा था क्या हो अबिर गो अनुमान मैं गरो मैं बच्चे बोल रहे हैं कि पीछे की तीन ट्यूब फीजें देखने प्रब्लम हो रही है कौन से ट्यूब फीजें पीछे की तीन जो आपको अभी तक नहीं दिखी है भाई बता दो इनको जुसने लिखके बेजा है ने तो यो लोग बात में मुझे कहीं कोई फीजी नहीं है अभी बदलवाओ इनको पता नहीं क्या फीजी नहीं है दिक्कत क्या है प्रोजेक्टर पे साफ नहीं दिखता जूट के मूल रहे हैं तुम ट्यूब फीजे मॉबाइल की टॉच चला लो अगर आपको अपनी कॉपी पर नहीं दिखाई दे रहा है तो नहीं तो दस रुबे का पैन भी आता है उसमें अलकी लाइट होती है उस टाइम पे लाइट वाले पैन लाइट वाले जूटे चारो वाले जो चारो वाले पैन आता था कितना क्रेज होता था इंगल नहीं सब उतर गया दिरे दिरे भूत देखे यह एक्स एक्स है इसका मतलब यह एंगल बाई सेक्टर है यह यह एंगल बाई सेक्टर है तो यह कितना होगा 48, 48 चान भैं कर लेंगे ऐसा कोई सवाल आईगा चलिए अब कुछ अच्छे अच्छी बात हैं सीखते हैं ठीक है आगे बढ़ते हैं अगले पेश पे चलते हैं यहां तक किसी भाई को कुछ फूछना है किसी भी सवाल में कोई doubt है तो बतातो आपको जी मत वरा तो मैं आ रहा है समझ ठीक है जैसे यह एक ट्रेंगल है ट्रेंगल का एरिया दो बातों पर डिपेंड करता है नहीं किस-किस पर बेस और हाइट पर एक बिंदू से एक लाइन पर कितने परपेंडिकुलर खीचे जा सकता है एक बिंदू से एक लाइन पर एक यह से ऐसे नहीं कैसे गूम के आके नीचे से पूलाएं एक पॉइंट से एक ही परपेंडिकुलर जा सकते हैं एक साइट से है कि नहीं यानि अगर मैं A बिंदो की भुजा B C से दूरी पूछूँगा तो एक सिंगल दूरी होगी होगी नहीं होगी जानि अगर हम इसमें कई सारे और भी ट्रियंट बना देते हैं जैसे हमने ये ट्रियंट बना दिया तो यह जो दौनो ट्रियंटल है या तीनो ट्रियंटल इन सबके हीड बराबर होगी क्योंकि हाइड होती है वर्टेक्स से बेस पे perpendicular जो distance है उसे हम height कहते है कौन-कौन से triangle की? ABC की ABD की और ACD की इन तीनो triangle की height same है, देख लो, है नहीं तो triangle का area दो बातों पर depend करता है, किस-किस पर? height और base, और height इन की समाने, तो अब किस पर depend करेगा? base पर depend करेगा जितना जिसका base होगा उतना ही उसका area होगा तो हम यह क्या सकते हैं कि ABC और ABD और ACD की जो area का अनुपाद होगा वो होगा BC, अनुपाद BD, अनुपाद CD, यह बाद आपको लिखनी है अनुपाद अनुपाद जिस पिलिए तो हम झाल BD, रम का आपको ल्गाद अनुपाद का अनुपाद वो बाद झाल झाल यह लिख लिया जैसे एक और एक्जाम्पल इसके साइड में लिख लो आगी वाले पेच पे चल ले यह कॉपी कर लिया आपने थोड़ा जल्द जल्द लिखा करें माले दें कि यह तीन पांच में बढ़ गया तो मैं आप से पूछूँ कि एरिया आफ एबी डी और एरिया आफ एसी डी का अनुपाद क्या होगा तो आपका जवाब होगा तीन पांच ही होगा कितना होगा तीन पांच तो अब मैं आप से बहुत छोटे छोटे से सवाल पूछना शुरू करता हूँ ठीक है बहुत छोटी छोटी से सवाल हम जादा सवाल करेंगे लेकिन आगे तब ही बढ़ेंगे जब आपको समझा जाएगा ठीक है जी तो तैयार हैं दोस्तों आप फिरने गिरना करेंपको समया करें जाएगा विरेका जाएगा जाएगा हैं ठीक है एक बहुत छोड़ा से सवाल से सुरायत करता हूँ आपसे बूचता हूँ क्या जवाब होना चाहिए जैसे ये एक ट्रैंगल है ABC और ये एक लाइन है DE तो AD अनुपात DB बराबर 35 है और AE अनुपात EC बराबर 13 है समझ रहे हैं आपको बताना है कि ADE अपॉन ABC का अनुपात क्या होगा इतनी सी बात बतानी है बस और कुछ नहीं देखिए ये दू बातें जो मैंने बताई हैं आपको एक तो कल बताई थी कि अगर तरभूज के दो बुजाएं और उनके बीच का कौण दिया है और एक बात आज बताई कि area बेस के अनुपात में बढ़ता है ये both the things are complimentary ये एकी चीज़े हैं अगर ये लगाएंगे तो उसकी जुरूत नहीं पड़ेगी और वो लगाएंगे तो इसकी जुरूत नहीं पड़ेगी तो हम आगयाने वले चार पास अवाल दोनों मेथड से करेंगे एकस वाई साइनटीटा से भी और जो आज बताईए वो आप जानेंगे कि क्या इन में अंतर है और क्या क्या खास बात है ठीके जी तो तैयार हैं दोस्तों आप कितना आगया जी उत्तर देखे दो तरीके क्या क्या है इसको करने के आपको बताएं कि ये तीन दिया हुआ है और ये और ये एक और ये तिन मैं इन दौनो ट्रियंगल का एरिया निकालने के लिए ये क्या सकता हूँ कि इनकी दौनो बुझाएं मुझे पता है और उनके बीच का आकॉवड तो पहले व़ले ट्रियंगल की बुझा कितनी है? तीन गुड़ा एक उन्टू साइन मैं दोनो बुझाएं पता है? और उस साइन तो साइने से साइने कट गया हाफ से हाफ तीन बटे कितना आगया 32 बटेस भईया 24 कैसे आठ चॉक 32 होते है 24 संदू क्या लेवल है तुम्हारा बालो में तुम्हारे जुएं रहें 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 तुम ना गज़नी की तरह बन वालो अपने बाल ता कि जो में रहे निकनी के लिए रास्ते मिल जाएं एक्स्प्रेस वे दोगर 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 भागरी है जो है आरे ने कलीले जानते हैं तुम कलीले कौन जानता है यहां पर एक, दो, टीन, चार, पांच पांच यह लोग जानते हैं चलो जीर जानते हैं वही समझें तो सही है अरे नहीं बहुत बेकार चीज होती है समझ लेज़े उस से गंदी कोई चीज नहीं होती है आप नहीं समझ पहेंगे इसको जो लोग जानते हैं उनसे पूछ लिजेगा देखो बैसंतू अगला तरीका क्या है भाई अग्ला तरीका जानने जा रहे हैं इसका ठीक, रेडी हैं आप? देखो अग्ला तरीका क्या है? कि अगर मैं इस लाइन को इससे मिला दूँ A, इससे तो आप ये कह सकते हैं, इसका अरिया 3, इसका 5 होगा यह लाइन इसको बेस के अनुपात में बाट रहे है, बेस का अनुपात तीन-पांच है, तो एरिया का भी कितना होगा? होगा है नहीं? अब आप मुझे बताइए, कि इस पूरे ट्राइंगल का एरिया कितना है, इस पूरे का? और ये लाइन इसको एक तीन में बाट रही है तो एरिया भी आठ थी या 24 होगा तो उपर वाले का एरिया कितना है या तीन और पूरे का कितना हो गया 32 एक यह तरीका था तो मैंने यही का आपको कि हम हर सवाल को दौनों तरीके से करें तो मैंने यही बही बैस समझ ओहो गाना का लेते हो ना तुम दिल की दड़कन में रहते हो फड़ाई नहीं आरी समझ तुमें आप यह पूछें गाना कॉन कॉन का लेते हैं हम भी गाएंगे तो गाएंगे बाहर फूल परताओ हमा महभू बाया है मैंने आईसोसेलस से कोई लेने देना नहीं है अभी तो मैंने ट्राइंगल सुरू किया आप आईसोसेलस राइंगल यहां सब मत पहुँचिये जरूती नहीं है अभी तो मैंने बात ही नहीं कि मैंने सर्फ बात किये भी कि ट्राइंगल स्की और हम ट्रेंगल की बात करेंगे आगे अनले 10 जिन तक उसके बार टाइप आफ ट्रेंगल आएगा वो बात की बात है एक बार और बिल्कुल बाइस आपकी फर्माई इस पर प्रस्तुत है इसका एक बार और solution ठीक है देखे बहुता ये 3 और ये 5 तो एरिया भी तीन और 5 अब आप चाहो तो इस बीचवाले लाइन को भूल जाओ अब ये लाइन के सनफनबा बात रही एक तीन में तो एक की जगए 5 और 3 आठ है इरिया तीन की जगे 24 होगा होगा अरे थुढ़ा आपना कुछ और सोच रहे हूँ अभी रहने दो उनको देखो ये पांच और तीन आठ लिख सकता हूँ या नहीं तो एक की वेलो आठ है तो तीन की चौबिस होगी की नहीं वो मैंने बीच वेल लाइन हटा दी थोड़ी दिर के लिए अब आदेगा समझ आप पूछो के तो ऐसा होई नहीं सकता कि समझ ना है वो तो मैं ये मान के चलता हूँ कि आप में इतना दिमाग है आप अपने आप कुछ कर लेंगे कि उनकता कि अप अपने आपर दीह है कि ऱिए कि रasa कि यह है खोरी आप간 में आप आप FRबद आपी ख corresponds हょमी का में अपने नहीं आप दो वे खाने है वो मैं आप त्रम आप ए, उल्ध टेर मप्त और फैक दो इस फॉन को पापा को दिखा ना कर जा कि पापा ऐसी फोटा आरी है इस फॉन में बदलवाओ बदलवाएंगे कि नहीं फिर बहुत कुछ बदलवा दिया पापा ने हाई राम तो तुमने उनकी मानी क्यों यानि गलत बात है अगर पापा ने वो सब शीचें भी अपने दंबे बदलवादी तो इट्स टू बैट कहने का मतलब हम यह कह सकते हैं कि लफसे अरेंज हुई है कोई नहीं संतो आपका भी वक्त आए कभी आप भी पापा बनोगे सारे बदले बच्चों से लेना खीर देना उनको बिना चावलगी अरे ये कौनसी खीर हुई तो पापा ने गलत करा आपके ने नहीं करा आपके साथ यही तो बच्चों में है कि मानते भी नहीं है गलत हो भी रहा है मेरा बच्चे लेना तो मैं एक ऐसी हेलप लाइन नमबर बनवा दूँ बच्चों के लिए कि छोटे बच्चों के लिए एक दो साल के लिए फॉन करके बच्चा बता से कि जी आज टाइम पे खाना नहीं मिला नहीं दूद ममी पापा सुबे से मूबी देख रहे है मेरा कोई ध्यान नहीं है तुरंत आई पुलिस है बच्चे को टाइम पे खाना दूद मिलाएं की नहीं इसके लिए होनी चेक हेलप लें माबा बच्चे को पीछे डिगगी में डाल देते हैं भाई सब हाय करता रहे ता बिचारा आगे उसकी ममी के गोद में गुत्ता बैठा है बच्चा पीछे दूसरों को हाय कर रहा है एक बहुत खूपसूरस सवाल आपकी नजरों के सामने है एबी से ठीक है डी और ए एडी और डी बी का रेश्यों दो तीन का है गुरू एई और एसी का अनुपात चार पांच का है चार पांच का ठीक है चार पांच ज्यादा हो रहा है तीन एक लिख लेते हैं नहीं तीन एक पी ज्यादा हो जाएगा चार एक लिख लेते हैं चार एक ठीक है और डी ओ और और ओई का अनुपात दो एक मैंने एक बार और चेंज किया है पांच चार ठीक एक बार बस लाज था पांच चार ठीक है इतना सब दिया हो है आपसे बूच रहे हैं कि बी उसी बटे ABC की क्या उम्मीद है बी उसी अपन ABC की क्या उम्मीद है जितने भी हतकंडे आप लगा सकते हो एक बार लगाओ अजमाओ उस्छाहाँ आप लगाँ ईंध पांच आप झाल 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 पता नहीं अच्छे के पसीने छूट जाते हैं अब अपनी बात करते हैं या आपकी एगरिशन भी नहीं हुई पुस्पेंद्र अच्छा अच्छा वो जो लड़का उदर सेलेक्ट हो गया अच्छा उसके जानने वाले उसके कौन लगते हैं बाई हैं आप जाज़ा लगते हैं उसके अच्छा वो आपका जाज़ा लगता अच्छा क्या कर रहा है वाज किल बहुत इंडेलियन लड़का था पढ़ने में बहुत प्री में उसके कम नमबर दे लेकिन उसमें में बहुत अच्छे नमबर लिखा है आज आएगा अभी आपना इसा करो यह जोमेट्री के लावा साड़े ग्यारे वाले बैच में हो आप मंडे से टूजडे से ठीक है हाँ अर्थमेटिक में एवरेज स्टार्ट होगा बस टाइमेंड वर्क हुआ है भी हाँ टाइमेंड वर्क हुआ है साड़े ग्यारे से एक ठीक है इंग्लिस की क्लास है उससे पहले चलो कोई नहीं अभी आते रो अब तुमें तो हमें पढ़ा नहीं है तो उसमें क्या ही तुमें ग्यान दे ठीक है आ जाएगा दिरी दिरे पढ़ते रो देखो भी AD और DB का अनुपाद कितना दिया हुआ है 2, 3 और इसका कितना दिया हुआ है 5, 4 और इसका कितना है 2, 1 ठीक है यह दिया हुआ है कहां से शुरू करें इरिया निकलना आप बोलो जैसे आप ठीक लगता है इधर से आसान बढ़ेगा इधर से चलेंगे तो नहीं ठीक है तो मैंने बोला कि इसका इरिया चार अगर माल लूँ तो इसका कितना होगा इसमें कोई एतराज अगर किसी को है तो बताओ देखे जब हम यह एरिया निकाल रहे होते हैं तब हम सिर्फ क्या देख रहे होते हैं पता है A, O, C ट्राइंगल देख रहे हैं कि जो O, E लाइन है वो बेस को 5 और 4 की अनुपात में बाट रहे है बाट रहे हैं नहीं तो फिर एरिया भी क्या होगा 5 और 4 की अनुपात में होगा बो इतनी सी बात के लिए रहे हैं अब आप यह बताओ अब हम देख रहे हैं A, D, E ट्राइंगल में कि जो बेस है वो 1 और अनुपात 2 में अगर इदर 1 है तो इदर 2 है तो इदर अरिया एक है तो इदर 2 होगा यानि अदर 5 है तो इदर कितना होगा 10 10 अब आप देखेंगे A, OH, B ट्राइंगल में अगर दो की जगए 10 है तो 3 की जगए कितना होगा अब आपको B.O.C. का निकालना है अगर आप पूरे ट्रेंगल के एरिया का अनुपाद निकाल दो या पूरे ट्रेंगल का एरिया अगर आपको मिल जाए तो B.O.C. का निकल सकता है नहीं क्योंकि अगर पूरे ट्रेंगल का मिल गया तो हम उसमें से ये गटा देंगे, बोलो अभी हमने सीखा था थोड़ी दिर पहले ही कि यार A, D, E और A, B, C का अनुपाद में निकाल सकता हूँ जो उपर वाला A, D, E है और A, B, C उसका अनुपाद में निकाल सकता हूँ कैसे? Half into 2 गुड़ा 5 into sine बहुत दिक्कत आजएगे Half into ये बुझा कितनी हो जाएगी पुरी? 5 ये बुझा कितनी हो जाएगी 4-5? No into sine sine ये से sine ने कट गया, half से half 5 से 5 कट गया, कितना आगया? 2 बटे? No अच्छा, कोई बच्चा मुझे बता सकता है कि उस उपर वाले का इरिया है कितना? 15 यानि 2 की value 15 है अगर 2 की value 15 है तो 9 की कितनी हो गए? साड़े साथ, एक की हो गई 75 निम्मा कितने होते हैं? आपको बड़ा 675 67 तो आप देखेंगे कि पूरे triangle का area अगर A, D, E का 15 है तो पूरे का कितना आ गया? 67.5 आ गया अब आपको पताएगी भई, B, O, C का कैसे निकलेगा? देखें, इसका तो 67.5 हमने लिख लिया अब B, O, C का कैसे निकलेगा? 67.5 में से क्या करेंगे? गटा देंगे कितना? 10 और 5, 15, 15, 34 गटाएंगे कितना बचेगा जी उपर? 33.5 बटे यह होगा? पॉइंट से पॉइंट अटा देंगे और 5 से भाग लगाएंगे तो कितना होगा? 35, 35, 35 नीचे 5 एकम 5 5 थिया 15, 35 67 बटे 135 इतना गंदा सान उपाद आ रहा है तो किसी का भी नहीं आ रहा था? आ रहा था किसी का? क्या हमने गलत किया है? यह बाई साब जो तयार हो के आए हैं आज आज़े दूदिया लग रहे हैं सकल से बोलो समझ माया है कि नहीं? आज बहुत दिनों में आयो ना तो ना क्या आयो विसीलिया हैं सामने आपको समझा रहे हैं जै इंजीनियर हैं आप? कैसा लगता है इंजीनियर करने के बाद पूरे रिष्टदारी में चर्चा होगी जी उनकी बेटी इंजीनियर हैं होती है चर्चा वर्चा नहीं बिहार में ज्यादा होती है इनने तो M-tech भी कर रखा है फेल होगी लेकिन दो बार M-tech में गर पर जोट बोलती है कि मेरे इंट्रेस्ट नहीं है M-tech में ऐसे हुआ थोड़ी गंदी सी वेलू मैंने जानबूच करी ती था कि थोड़ी कैलकुलेशन आप सीखें हैं कैलकुलेशन सीखने का वक्त आगा है पीछे बाइसा पपजी वाले पपजी एरेक्टिड है ये कौन सा होता है ? इडिक्टिड सुन तू आप भी खेलते हैे आपकी तो भी वो खिलने की उमर है कौन सा होता है ? नहीं नहीं और अरि वो जो उसको.. बहुत हम लोगों ने आपने बहुत कहिल अ ए अरे North Korea मारियो सूपर मारियो इनकी तो भी सुपरमार ये खेलने के उमर है उसको कूट कूट के दोड़ाएंगे अंदर गुजा के पाइप में फिर बाहर से नहीं है तेकन फाइव खेल ते इस सवाल को मैं दोबारा बता रहूं एक बार ये चार है ये पांच ठीक है तो मैंने का इसका इरिया चार होगा इसका इरिया पांच होगा ये एक था ये दो तो इसका इरिया पांच तो इसका दस होगा अब दो की वेलू दस है तो तीन की कितनी हो जाएगे पंदरा 15 हो गई हमने सारे area निकाल लिए फिर हमने का कि हम ADE और ABC का अनुपात निकालते हैं तो आपने का कि half into 2 into 5 into sign है half 5 into 9 into sign है तो एक कट गया तो 2 बटे 9 आ गया अब अगर ADE का area 2 है तो पूरे का 9 होगा लेकिन ADE का कितना था 15 है तो 2 की value 15 हो गई नौकी कितने आगे 67.5 फिर मैंने 67.5 में से 15 है 10 पांच ये सब गटा दिया ठीक है चले मैं एक और सवाल पूछ लेता हूँ इसी पर जिसे आप करेंगे आसान सा D और A क्योंकि अभी तक ये आया नहीं है सवाल आना चाहिए ABC ये O है अपकी बार दिया हुआ है विस AD अनुपात DB बराबर CE अनुपात AE बराबर 3 अनुपात 1 1 अनुपात 3 या 3 अनुपात 1 की लिख लो क्या फरक पढ़ रहा है ठीक है O DE का मिट पॉइंट है तब आपसे बुच रहेगी BOC upon ABC क्या हो क्या है झाल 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 झाल